हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. हम इंडियंस जब भी पाकिस्तान के बारे में कुछ नेगेटिव पढ़ते हैं तो हम काफ़ी खुश हो जाते हैं और हमें लगता है कि हमारा प्रोग्रेस काफ़ी अच्छा चल रहा है। वहीं अगर हम बात करें हमारा एक और पड़ोसी मुल्क China के बारे में, तो किस तरीके से USA और यूरोपियन कंट्रीज China के बारे में बढ़ चढ़कर बुराई करते हैं। वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो आपको साथ में ये भी मालूम पड़ेगा कि वो सारे देश China के ऊपर डेंजरसली डिपेंडेंट है, जो देश मीडिया में आके उनके बारे में नेगेटिव कहते हैं। एक बात का ध्यान रखा जाए कि जब भी हम जियोपॉलिटिकल न्यूज़ पढ़ते हैं तो हमें काफ़ी न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से उस चीज़ को पढ़ना चाहिए। क्या है ये पूरा मामला और लेटेस्ट सर्वे में किस तरीके से ये बताया गया कि US और साथ में European Union China के ऊपर डेंजरसली डिपेंडेंट है। आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो ये 17 मई 2024 का आर्टिकल है, यानी कि लेटेस्ट आर्टिकल है, जहां पे ये बताया गया कि China से किसी भी तरीके से डी एसोसिएट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। अब अगर कोई सर्वे कंपनी इतनी बड़ी बात कहता है तो उसके पीछे बहुत सारे वैलिड रीजंस होते हैं। रिसेंटली एक सर्वे कंडक्ट किया गया Allianz Trade ग्रुप के द्वारा, जहां पे लगभग 3000 से भी अधिक कंपनीज जो कि China, France, Germany, Italy, इनको सर्वे किया गया, इनसे बात की गई तो मालूम पड़ा कि किसी भी तरीके से China जिस तरीके से गुड्स को एक्सपोर्ट करता है, इनके आसपास कोई और ऐसा देश नहीं है जो इस पैमाने पे मैन्युफैक्चर करे और गुड्स को दूसरे कंट्री में भेजे। वहीं अगर बात किया जाए तो अगर किसी भी तरीके से China से बिजनेस नहीं किया जाता है तो कोई भी और ऐसा देश हमारे आसपास नहीं है जो, जो China के इतना केपेबल हो मैन्युफैक्चर करने के लिए, या यूं कह ले कि जो भी देश European Union में आते हैं उनके जो डिमांड है उसको फुलफिल कर पाए। तो अगर आप इन सब चीज़ों को बहुत ही ऑनेस्ट तरीके से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली एज एन इंडियन हम कहाँ पे खड़े हैं और हमें कितना प्रोग्रेस करना है। और उसके साथ जो हमारा कंपैरिजन है वो किसी कमजोर देश के साथ हम कंपेयर ना करें अपने आप को। और दूसरी बात रहा कि पाकिस्तान ने जो किया या पाकिस्तान का जो अपने इंटरनल पॉलिटिक्स है, अगर वो अच्छा भी है तो उनके लिए है, अगर वो खराब भी है तो उनके लिए है। एज एन इंडियन हमें उस चीज को लेकर अधिक खुश होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। वहीं पे अगर बात किया जाए China और US के बारे में तो शायद ही कोई ऐसा दिन गुजरता होगा जिस दिन चाइनीज मीडिया में US के बारे में कुछ बुरा ना लिखा जाए या वहीं US मीडिया में China के बारे में कुछ बुरा ना लिखा जाए। अभी कुछ दिनों पहले ये मालूम पड़ा कि US में 50% से भी अधिक जो पब्लिक पर्पस ड्रोन है उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट्स यूज होते हैं वो डायरेक्टली मंगाए जाते हैं China से। और उसके बाद भी बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स हैं, गैजेट्स हैं जो बाकायदा US मिलिट्री यूज करता है, वो भी डायरेक्टली इंपोर्ट किया जाता है China से। तो अगर किसी भी देश का मिलिट्री या वहां का मार्केट अगर सिर्फ और सिर्फ एक देश के द्वारा डोमिनेट किया जाता है तो ये भी बताता है कि जो China का कैपेबिलिटी है वो कितना ज्यादा है। और साथ में नॉर्मली हम ये सुनते हैं और पढ़ते हैं कि हमें अपने जो रिक्वायरमेंट्स है उसे डाइवर्सिफाई करना है, लेकिन अगर आप वहीं इस आर्टिकल को पढ़ेंगे या इनफैक्ट Allianz Trade का अगर आप इस सर्वे को पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि हर तीन में से एक जो कंपनी है वो अपने बिजनेस को China के साथ और अधिक करना चाहता है। कहने का मतलब है डाइवर्सिफाई करना तो बहुत दूर की बात है, वो और अपने इंगेजमेंट को China के साथ बढ़ाना चाहता है। अगर कोई भी देश अपने बिजनेस को अलग देशों के साथ डाइवर्सिफाई करना चाहता है या अपने रिक्वायरमेंट्स को किसी और देश से मंगवाना चाहता है तो साथ में एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि एग्जैक्टली अगर वो China से या किसी और देश के साथ अगर वो बिजनेस नहीं करेगा तो उसका जो डिमांड है वो डिमांड कौन फुलफिल करेगा। इस बात में कहीं से कोई दो राय नहीं है कि भारत और China के जो संबंध है वो काफी खराब है और इनफैक्ट China के US के साथ भी संबंध बहुत ही खराब है। लेकिन उसके बावजूद अगर सारे देश जिनके संबंध China के साथ खराब है, वहीं अगर उनका आप ट्रेड देखेंगे China के साथ तो ऑलमोस्ट हर साल जो ट्रेड है वो बढ़ता हुआ जा रहा। तो ये भी बताता है कि किस तरीके से China ने किसी टाइम पे अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में फोकस किया और उसके साथ स्किल डेवलपमेंट पे भी फोकस किया। तो जो प्रोग्राम्स China ने आज के 30 साल पहले या 25 साल पहले इंप्लीमेंट किया था, एग्जीक्यूट किया था, उसका जो फल है वो आज हमें देखने को मिल रहा। वहीं पे अगर बात किया जाए भारत में तो कहने की कोई ज़रूरत नहीं है कि ऑलमोस्ट जो सारे स्टेट्स हैं वहाँ पे जिस तरीके से काम होना चाहिए या इनफैक्ट जिस तरीके से स्टेट्स और सेंटर को कोऑर्डिनेटेड तरीके से काम करना चाहिए वो कोऑर्डिनेशन साफ मिसिंग होता है। और इसके पीछे बहुत बड़ा जो जिम्मेदारी बनता है वो कहीं ना कहीं हम सिविलियंस का भी बनता है कि हम आज भी बहुत छोटे मोटे मुद्दे पे लड़ जाते हैं और हम उस चीज़ पे काफ़ी प्राउड फील करते हैं। वहीं पे अगर बात किया जाए Germany, Spain, US, France, तो इन सब देशों के भी जो कंपनीज हैं वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट अपने जो इनके फ्यूचर प्लान्स है उसमें कुछ ऐसा दिख रहा है कि वो China के साथ अपने इंगेजमेंट को और बढ़ाना चाहते हैं और जो इंगेजमेंट बढ़ाना चाहते हैं वो कहीं ना कहीं 30% से अधिक है। तो ये 30% का जो नंबर होता है ये अपने आप में बहुत ही बड़ा नंबर होता है। साथ में ये बार बार हमें बताता है कि किस तरीके से China ने अपने मार्केट को एक्सपेंड किया है और किस तरीके से जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं उसको प्रमोट किया है। एक बात का ध्यान रखिएगा कि European Union में टोटल 27 कंट्रीज हैं और European Union China का one of the leading trading partner है। वहीं पर रिसेंटली अनाउंसमेंट किया गया था जर्मन ऑटोमोबाइल्स कंपनी के द्वारा कि वो बहुत हद तक अपने जो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स है उसको China में शट डाउन करके जापान एज एन ऑप्शन देख रहे हैं, लेकिन उस आर्टिकल में भी कहीं से भारत का जिक्र नहीं था। वहीं पे अगर बात किया जाए यूक्रेन के बारे में तो जब रशिया और यूक्रेन के बीच में वॉर शुरू नहीं हुआ था तो जितने भी जो हाई एंड गाड़ियां थी उनका वायरिंग का जो काम होता था वो यूक्रेन में होता था। अगर आप उससे संबंधित आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि जो भी हाई एंड गाड़ियों में वायरिंग का काम होता है ये बहुत स्किल्ड काम होता है। तो यूक्रेन ने उसके ऊपर काफी फोकस किया था, जो कि एज एन इंडियन मुझे लगता है कि हम किसी भी तरीके से चाइनीज या यूक्रेनियन से इन टर्म्स ऑफ स्किल कम नहीं है। प्लान्स हमारे पास भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन उस प्लान का जो एग्जीक्यूशन होता है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है और वो एग्जीक्यूशन बहुत हद तक मिसिंग दिखता है। ये आपके सामने दूसरा एक आर्टिकल है 2023 का, जहां पे European Union के ट्रेड कमिश्नर कहते हैं कि China और European Union के बीच में जो ट्रेड है वो काफ़ी अनबैलेंस्ड है। यहाँ पे एक बात और मैं फोकस मिलाना चाहता हूँ, वो ये है कि शायद ही कोई ऐसा देश के साथ China बिजनेस करता होगा जहाँ पे China उस देश के साथ इंपोर्ट ज़्यादा करता होगा, एक्सपोर्ट कम करता होगा। European Union के साथ भी China बढ़ चढ़कर अपने सामान को एक्सपोर्ट कर रहा और एज एन यूनियन उनके पास भेजने के लिए China के पास कुछ भी नहीं है, जिसके बारे में कि ऑलमोस्ट सभी को पता है। लेकिन फिर भी ईयू के पास कोई ऐसा ऑप्शन नहीं है जहां पे वो ये कह सके कि हम चाइनीज मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को इंपोर्ट नहीं करेंगे। हालांकि रिसेंटली ऐसा देखा गया कि European Union काफी सख्त हुआ है China के ऊपर in terms of electric vehicles. वहीं पे अगर आप ग्राउंड रियलिटी खंगालेंगे तो आपको ये मालूम पड़ेगा कि ईयू में कोई भी ऐसा देश नहीं है जो बढ़ चढ़कर China के इतने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को मैन्युफैक्चर करता है। और उसके बाद बढ़ चढ़कर यूरोपियन कंट्रीज ने यह फैसला किया है कि लगभग 2035 तक उनके देश में जो सभी गाड़ियां होंगी वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ही होंगी। तो कहने का मतलब है कि इनके पास प्लान्स काफी सारे हैं कि इनको ग्लोबल वार्मिंग से लड़ना है, लेकिन इनके पास रियलिटी में कोई ऑप्शन नहीं है जहां पे ये खुद के देश में उस हिसाब से मैन्युफैक्चरिंग कर पाए जिस हिसाब से China करता है, या उस हिसाब से गुड्स के क्वालिटी को जनरेट कर पाए जिस हिसाब से China करता है। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है कि यहाँ पे ना तो हमें China को सपोर्ट करना है, ना तो हमें US को सपोर्ट करना है। हमें एज एन इंडियन देखना है कि हम किस पोजीशन पे खड़े हैं और हमारा एक्सपोर्ट कितना हो रहा, और अगर नहीं हो रहा तो उस एक्सपोर्ट को हम करने के लिए एग्जैक्टली हमारे जो गवर्नमेंट है, चाहे वो स्टेट्स हो गए चाहे वो सेंटर हो गए, उनके पास क्या प्लान है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.